राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, फाल्गुन मास में शुक्ल पक्ष की एकादशी को आमलकी एकादशी उपवास व्रत किया जाता है। नाम के अनुरूप इस व्रत में जातक आंवला का फल अथवा आंवला वृक्ष का पूजन करते हैं। ऐसा करने से शत्रुओं तथा अचानक आए हुए समस्याओं पर विजय की प्राप्ति होती है तथा व्यक्ति सभी प्रकार के पापाचरण से मुक्त हो जाता है। आमलकी का मतलब होता है आंवला। आंवला एक अमृत फल है। यह फल तथा इसका वृक्ष अत्यंत ही पवित्र माने गए हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार आंवले के वृक्ष को गंगा के समान श्रेष्ठ तथा पवित्र बताया गया है। पद्म पुराण के अनुसार आमलकी या आंवले का वृक्ष भगवान विष्णु के आशीर्वाद से उत्पन्न हुआ है। इसी कारण इस वृक्ष को देवताओं का वृक्ष कहा जाता है। अतः यह वृक्ष देवताओं को भी अत्यंत ही प्रिय है। इसी कारण अनेक शुभ अवसरों पर आंवले के वृक्ष की पूजा अर्चना की जाती है। पद्म पुराण के अनुसार आमलकी एकादशी व्रत करने से सभी तीर्थ स्थानों में जाने जितना पुण्य फल प्राप्त होता है। यदि आप कोई भी यज्ञ करने में असमर्थ हो तो इस व्रत के करने से सभी यज्ञों के बराबर फल मिलता है। इस आमलकी एकादशी व्रत को करने से व्यक्ति को पुरुषार्थ, चतुष्टय व मोक्ष की प्राप्ति होती है। यह भी कहा जाता है कि जातक मृत्यु के बाद भगवान विष्णु के परम धाम में पहुंच जाता है। पद्म पुराण के अनुसार आमलकी एकादशी की कथा को सुनने मात्र से ही भगवान विष्णु की कृपा से शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है। साथ ही समस्त संकटों और कष्टों से भी मुक्ति मिलती है। आमलकी एकादशी की कथा मानधाता जी के पूछने पर ऋषि वशिष्ठ जी ने सुनाई थी। आमलकी एकादशी की कथा इस प्रकार है। कथा के अनुसार एक बार मानधाता बोले, हे वशिष्ठ जी, यदि आप मुझ पर कृपा करें तो किसी ऐसे व्रत की कथा कहिए जिससे मेरा कल्याण हो। महर्षि वशिष्ठ जी बोले, हे राजन, सब व्रतों से उत्तम और अंत में मोक्ष देने वाले आमलकी एकादशी के व्रत का मैं वर्णन करता हूँ। यह एकादशी फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष में आती है। इस व्रत को करने से तथा इसकी कथा को सुनने से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं।
इस व्रत को करने से और इसकी कथा को सुनने से एक हजार गौदान के बराबर पुण्य फल प्राप्त होता है। अब मैं आपसे एक पौराणिक कथा कहता हूँ, आप ध्यानपूर्वक सुनिए। एक वैदिश नाम का नगर था, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र चारों वर्ण आनंद सहित रहते थे। उस नगर में सदैव वेद ध्वनि गूंजा करती थी तथा पापी, दुराचारी तथा नास्तिक उस नगर में कोई नहीं रहता था। उस नगर में चैत्ररथ नाम का चंद्रवंशी राजा राज्य करता था। वह अत्यंत विद्वान तथा धर्मी था। उस नगर में कोई भी व्यक्ति दरिद्र व कंजूस नहीं था। सभी नगरवासी विष्णु भक्त थे और आबाल वृद्ध स्त्री पुरुष एकादशी का व्रत किया करते थे। एक समय फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की आमलकी एकादशी आई। उस दिन राजा, प्रजा तथा बाल व्रत सबने हर्षपूर्वक व्रत किया। राजा अपनी प्रजा के साथ मंदिर में जाकर पूर्ण कुंभ स्थापित करके धूप दीप नैवेद्य पंचरत्न आदि से धात्री यानी कि आंवले का पूजन करने लगे और इस प्रकार स्तुति करने लगे। हे धात्री, तुम ब्रह्म स्वरूप हो, तुम ब्रह्मा जी द्वारा उत्पन्न हुए हो और समस्त पापों का नाश करने वाले हो। तुमको नमस्कार है। अब तुम मेरा अर्घ्य स्वीकार करो। तुम श्री रामचंद्र जी द्वारा सम्मानित हो। मैं आपकी प्रार्थना करता हूँ, अतः आप मेरे समस्त पापों का नाश करो। उस मंदिर में सबने रात्रि को जागरण किया। उसी रात एक शिकारी शिकार करता हुआ मंदिर पहुंचा। वह शिकारी जीवों की हत्या करके ही अपने परिवार को पालता था। दीपमालाओं से सुसज्जित तथा बहुत से लोगों द्वारा इकट्ठे होकर हरि कीर्तन करते हुए रात्रि जागरण करते देखकर शिकारी सोचने लगा कि यह सब क्या हो रहा है। शिकारी के पिछले जन्म के पुण्य का उदय होने पर ही वहां एकादशी व्रत करते हुए भक्तजनों का उसने दर्शन किया। कलश के ऊपर विराजमान भगवान श्री दामोदर जी का भी उसने दर्शन किया तथा वहां बैठकर भगवान श्री हरि की चरित्र गाथा श्रवण करने लगा और भूखा प्यासा होने पर भी एकाग्र मन से एकादशी व्रत के महात्म्य की कथा तथा भगवान श्री हरि की महिमा श्रवण करते हुए उसने भी रात्रि जागरण किया।
प्रातःकाल होते ही सब लोग अपने घर चले गए तो बहेलिया भी अपने घर चला गया। घर जाकर उसने भोजन किया। कुछ समय बीतने के पश्चात उस बहेलिए की मृत्यु हो गई। मगर उस आमलकी एकादशी के व्रत तथा जागरण से उसने राजा विदुरथ के घर जन्म लिया और उसका नाम वसुरथ रखा गया। युवा होने पर वह चतुरंगनी सेना के सहित तथा धन धान्य से युक्त होकर दस हजार ग्रामों का पालन करने लगा। वह तेज में सूर्य के समान, कांति में चंद्रमा के समान, वीरता में भगवान विष्णु के समान और क्षमा में पृथ्वी के समान था। वह अत्यंत धार्मिक, सत्यवादी, कर्मवीर और विष्णु भक्त था। वह प्रजा का समान भाव से पालन करता था। दान देना उसका नित्य कर्तव्य था। एक दिन राजा शिकार खेलने के लिए गया। देवयोग से वह मार्ग भूल गया और दिशा ज्ञान न रहने के कारण उसी वन में एक वृक्ष के नीचे सो गया। थोड़ी देर बाद पहाड़ी मलेच्छ वहां आ गए और राजा को अकेला देखकर मारो मारो शब्द कहते हुए राजा की ओर दौड़े। मलेच्छ कहने लगे, इसी दुष्ट राजा ने हमारे माता पिता, पुत्र पौत्र आदि अनेक संबंधियों को मारा है तथा देश से निकाल दिया है, अतः इसको अवश्य मारना चाहिए। ऐसा कहकर वे मलेच्छ उस राजा को मारने दौड़े और अनेक प्रकार के अस्त्र शस्त्र उसके ऊपर फेंके। वे सब अस्त्र शस्त्र राजा के शरीर पर गिरते ही नष्ट हो जाते थे और उनका बाल पुष्प के समान प्रतीत होता था। अब उन मलेच्छों के अस्त्र शस्त्र उल्टा उन्हीं पर प्रहार करने लगे, जिससे वे मूर्छित होकर गिरने लगे। उसी समय राजा के शरीर से एक दिव्य स्त्री उत्पन्न हुई। वह स्त्री अत्यंत सुंदर होते हुए भी उसकी भ्रकुटी टेढ़ी थी। उसकी आंखों से लाल लाल अग्नि निकल रही थी, जिससे वह दूसरे काल के समान प्रतीत होती थी। वह स्त्री मलेच्छों को मारने के लिए दौड़ी और थोड़ी ही देर में उसने सब मलेच्छों को काल के गाल में पहुंचा दिया। जब राजा की नींद खुली तथा उसने यह भयानक हत्याकांड देखा तो वह आश्चर्यचकित हो गया, साथ ही भयभीत भी हो गया। उन भीषण आकार वाले मलेच्छों को मरा देखकर राजा विस्मय के साथ सोचने लगा कि मेरे इन शत्रुओं को किसने मारा और किसने मेरी रक्षा की है। यहाँ मेरा ऐसा कौन हितैषी मित्र है।
जो भी हो, मैं उसके इस महान कार्य के लिए उसका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। उसी समय आकाशवाणी हुई कि भगवान विष्णु को छोड़कर भला शरणागत की रक्षा करने वाला और कौन हो सकता है? अतः शरणागत रक्षक, शरणागत पालक श्री हरि ने ही तुम्हारी रक्षा की है। राजा उस आकाशवाणी को सुनकर प्रसन्न तो हुआ ही, साथ ही भगवान श्री हरि के चरणों में अति कृतज्ञ होकर भगवान का भजन करते हुए अपने राज्य में वापस आ गया और राज्य करने लगा। महर्षि वशिष्ठ बोले, हे राजन, यह आमलकी एकादशी के व्रत का ही प्रभाव था। जो मनुष्य इस आमलकी एकादशी का व्रत करते हैं या कथा सुनते हैं, वे प्रत्येक कार्य में सफल होते हैं, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करते हैं। भगवान विष्णु की कृपा से उन्हें सभी प्रकार के कष्टों और संकटों से मुक्ति मिलती है। सुखमय जीवन व्यतीत कर अंत में विष्णु लोक को जाते हैं। भगवान विष्णु ने ही ब्रह्मा जी को यह आशीर्वाद दिया था कि ब्रह्मा जी, यह आंवले का वृक्ष आपके अश्रुओं से उत्पन्न हुआ है। यह आंवले का वृक्ष और फल मुझे अति प्रिय रहेगा। जो भी आमलकी एकादशी के दिन आंवले के वृक्ष की पूजा करेगा, उसके सारे पाप समाप्त हो जाएंगे और वह व्यक्ति मोक्ष मार्ग की ओर प्रशस्त होगा। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.